हैबर विधि का सिद्धांत यदि शुद्ध नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के एक संबंधे तीन अनुपात के मिश्रण को गर्म किया जाए तो अमोनिया बनती है N two plus three H two या फिर two N H three ammonia gives up twenty three thousand four hundred calorie ऊर्जा मुक्त करती है। यह एक ऊष्माक्षेपी उत्क्रमणीय अभिक्रिया है और क्रिया के पश्चात आयतन में कमी होती है, इसलिए ला शातलिए के अनुसार कम ताप और अधिक दाब पर अमोनिया अधिक उत्पन्न होगी। कम ताप पर अभिक्रिया का वेग बढ़ाने के लिए उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है। इस अभिक्रिया का उत्प्रेरक की उपस्थिति में अनुकूलतम ताप साढ़े चार सौ से पाँच सौ डिग्री सेल्सियस तथा उच्च दाब दो सौ वायुमंडलीय है। क्योंकि अभिक्रिया उत्क्रमणीय है, इसलिए अमोनिया को लगातार क्रिया क्षेत्र से हटाने पर अमोनिया गैस अधिक बनेगी। इस अभिक्रिया में लोहे का बारीक चूर्ण उत्प्रेरक के लिए तथा मॉलिब्डेनम की सूक्ष्म मात्रा प्रयुक्त होती है। इसमें गैसीय मिश्रण शुद्ध होना चाहिए जिससे उत्प्रेरक विषाक्त न हो। विधि शुद्ध नाइट्रोजन तथा हाइड्रोजन को एक संबंधे तीन के अनुपात में मिलाकर दो सौ वायुमंडलीय दाब पर तप्त लोहे के बारीक चूर्ण उत्प्रेरक को, जिसमें मॉलिब्डेनम उत्प्रेरक वर्धक मिला होता है, पाँच सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं। इस विधि में दस से पंद्रह प्रतिशत अमोनिया बनती है, जिसे संघनित्र में प्रवाहित कर द्रवित कर लेते हैं। शेष गैसों को फिर से उत्प्रेरक कक्ष में प्रवाहित करते हैं, जिससे N2 व H2 के संयोजन द्वारा NH3 का लगातार उत्पादन होता रहता है। उपयोग अमोनिया का उपयोग कृत्रिम रेशा बनाने में, बर्फ बनाने तथा कोल्ड स्टोरेज में प्रतिशीतक के रूप में, क्योंकि इसमें वाष्पन की गुप्त ऊष्मा तीन सौ सत्ताईस कैलोरी गर्म उच्च होती है।